Hello students, welcome to study our channel. आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ की ज्योग्राफी का SECTION B। ठीक है, ये SECTION B है और SECTION B का फर्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं और that is chapter number 13, जिसमें हम इंडिया की population, population distribution, density and growth के बारे में डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक से रिलेटेड जो चैप्टर्स हैं वो सेक्शन ए के हम chapter number third and chapter number fourth को डिस्कस कर चुके हैं और चैप्टर नंबर थर्ड और फोर्थ में हमने वर्ल्ड पॉपुलेशन से रिलेटेड जो डाटा था उसको यूज़ किया था और chapter number 13 एंड 14 में हम इंडिया और उसके स्टेट से रिलेटेड जितने भी पॉपुलेशन से रिलेटेड जो डाटा है उनको यूज़ करेंगे, उनके बारे में देखेंगे। तो इस तरह से जिन्होंने भी चैप्टर नंबर थर्ड और चैप्टर नंबर फोर्थ को अच्छे से समझा है तो वो चैप्टर नंबर 13 और 14 को भी इजीली समझ पाएंगे। ठीक है, चैप्टर नंबर थर्ड और फोर्थ में हमने वर्ल्ड पॉपुलेशन के distribution, density and growth को डिस्कस किया था और इसी तरह से चैप्टर नंबर 13 में हम इंडिया से रिलेटेड जो population distribution, density and growth है और इंडिया और उसके स्टेट से related population density, distribution and growth को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि किसी भी नेशन या किसी भी कंट्री का जो डेवलपमेंट है वो वहाँ के नेचुरल और ह्यूमन रिसोर्सेज पे डिपेंड करता है। इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो कंट्री है उसका जो डेवलपमेंट है यहाँ के proper balance between the natural and human resources पे डिपेंड करता है। अब हम बात करते हैं कि इंडिया में जो टोटल वर्ल्ड का जो लैंड एरिया है उसका 2.4% है वो लैंड एरिया ऑक्यूपाइज करता है। यानी इंडिया का जो टोटल यदि लैंड एरिया की बात करें तो ये पूरे वर्ल्ड के लैंड एरिया का कितना परसेंट है, 2.4%। क्लियर। और इसी तरह से इस पूरे वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात करें तो वर्ल्ड पॉपुलेशन का 17.5% जो पॉपुलेशन है वो इस लैंड एरिया पे रिसाइड करता है। यानी पूरे वर्ल्ड का जो टोटल जो जितना भी लैंड एरिया है उसका 2.4% जो लैंड एरिया है वो इंडिया ऑक्यूपाइज करता है और इस 2.4 लैंड एरिया पे टोटल वर्ल्ड की 17.5% जो पॉपुलेशन है वो रिसाइड करती है। ठीक है, हमारे इंडिया में जो पॉपुलेशन को काउंट करने का या पॉपुलेशन या जो सेंसस है जनगणना करने का जो काम है वो सेंसस के थ्रू किया जाता है in each and every after 10 years, हर 10 साल के बाद में। ठीक है, एवरी 10 इयर्स के बाद में पॉपुलेशन की जो काउंटिंग है वो की जाती है। क्लियर। तो यदि इंडिया की सेंसस की बात करें, जनगणना की बात करें तो इंडिया का जो सेंसस है यानी इंडिया की जो पॉपुलेशन है अकॉर्डिंग टू द सेंसस 2011 वो कितनी है, तो वो है 121.08 करोड़। ठीक है, यानी अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है, 121.08 करोड़। ठीक है, इस चैप्टर में जितने भी डाटा को हम यूटिलाइज करेंगे वो सब सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग होंगे। क्लियर। इसके साथ ही हम इससे पहले वाले चैप्टर थर्ड में भी ये डिस्कस कर चुके हैं कि इंडिया जो है वो पॉपुलेशन के बिहाफ पे सेकंड प्लेस है हमारे इंडिया का। और जो फर्स्ट प्लेस की बात करें तो फर्स्ट जो पॉपुलेशन का पॉपुले पॉपुलस जो कंट्रीज है वो कौन सी है? चाइना। यानी जनसंख्या या पॉपुलेशन की बात करें तो फर्स्ट नंबर पे चाइना और सेकंड नंबर पे इंडिया। अब हम देखते हैं कि जो जो पॉपुलेशन जैसे जैसे इंक्रीज़ होती है तो किसी भी नेशन या किसी भी कंट्री में जो प्रॉब्लम्स है वो क्या होती हैं, वो इंक्रीज़ होती हैं। तो लाइक यदि अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें, फेमाइन की बात करें, लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की बात करें, तो मोस्ट ऑफ जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं लाइक इंडिया, ठीक है, तो इसमें इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं वो due to the increasing in population देखने को मिलती है। यदि सेंसस की बात करें यानी जनगणना की बात करें तो सबसे पहले इंडिया में जो सेंसस है वो कब किया गया था, तो 1872 में किया गया था, ठीक है। तो 1872 में जो सेंसस यानी जो जनगणना यानी पॉपुलेशन जो काउंटिंग की गई थी वो पूरे होल पूरे इंडिया की नहीं की थी, इंडिया के कुछ पार्ट की जो सेंसस है उसको काउंट किया गया था, सेंसस को रखा गया था। यदि कंप्लीट सेंसस की बात करें तो कंप्लीट जो सेंसस है इंडिया का फर्स्ट टाइम वो किया गया 1881 में, यानी 1881 में ईयर में जो कंप्लीट सेंसस है यानी कंप्लीट पूरे इंडिया का जो ये सेम जो ग्राफ है, सेम जो बेसिस है, उस पर पूरे इंडिया की पॉपुलेशन को काउंट किया गया था। क्लियर। अब यदि आफ्टर इंडिपेंडेंस बात करें तो आफ्टर इंडिपेंडेंस तो अभी हम जिस सेंसस की बात करेंगे तो वो सेंसस के डेटा होंगे अकॉर्डिंग टू द सेंसस 2011। और ये सेंसस 2011 है वो आफ्टर इंडिपेंडेंस हमारी कौन सी सेंसस है, फिफ्टींथ सेंसस यानी पंद्रहवीं जो है पॉपुलेशन काउंटिंग की गई है। नेक्स्ट जो सेंसस आएगा वो कब आएगा, 2021 में। क्लियर, क्योंकि each and every after ten years यानी हर दस साल के बाद हमारे इंडिया में जो सेंसस है वो आ, क्या किया जाता है, इशू किया जाता है। तो इस तरह अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग यदि इंडिया के पॉपुलेशन की बात करें तो इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है, 121.01 करोड़, ठीक है। और इस 121.01 करोड़ में से जो मेल है वो मेल कितने हैं, मेल है 62.3 करोड़, ठीक है, 3 करोड़। और यदि फीमेल की बात करें तो फीमेल है इसमें अराउंड 58.7 करोड़, ठीक है, 58.7 करोड़। यानी टोटल 121.01 करोड़ में से जो मेल है वो कितने हैं, 62.3 करोड़ एंड फीमेल की जो नंबरिंग है या पॉपुलेशन है वो कितनी है, 58.7 करोड़। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है related to chapter 13 that is population distribution. तो सबसे पहले हमें POPULATION DISTRIBUTION, POPULATION DENSITY और पॉपुलेशन ग्रोथ की जो डेफिनेशन है वो अच्छे से याद होनी चाहिए। जैसा कि चैप्टर थर्ड में भी हम इन डेफिनेशन को अच्छे से लर्न कर चुके हैं, तो जिन स्टूडेंट्स ने उन टॉपिक्स को अच्छे से कवर नहीं किया है तो chapter third and chapter fourth को प्लेलिस्ट में जाके वो अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is population distribution. Population distribution का मीनिंग क्या होता है कि किसी भी पर्टिकुलर एक एरिया में पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से है, यानी जो localisation of population on the earth, यानी पूरे अर्थ पे या पूरे इंडिया की बात करें, जब हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो पॉपुलेशन का लोकलाइजेशन है वो किस तरह से है, डेंस है या स्पार्स है, ठीक है, तो उस बिहाफ पे वहाँ का जो POPULATION DISTRIBUTION है वो क्या करता है, वरीज करता है। यदि हम बात करें तो किसी भी एरिया का, किसी भी रीजन का जो POPULATION DISTRIBUTION है वो वहाँ के जोग्राफिकल जो फैक्टर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा उस पर अफेक्ट करते हैं। क्लियर। इंडिया, इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो POPULATION DISTRIBUTION है वो अनइवन है, यानी ईच एंड एवरी रीजन में जो पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल नहीं है। यदि हम इंडिया से रिलेटेड POPULATION DISTRIBUTION की बात करें तो 50% जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो इसके 30% टोटल लैंड एरिया को कवर करती है और इस 30% टोटल लैंड एरिया में कितने स्टेट्स आते हैं, 5 स्टेट, और उन 5 स्टेट में सबसे पहले है UP, then Maharashtra, then Bihar, then West Bengal and then Andhra Pradesh. Clear, Andhra Pradesh यानी उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड आंध्र प्रदेश। ये टोटल जो 5 स्टेट हैं, 5 स्टेट 30% जो लैंड एरिया है, टोटल लैंड एरिया को कवर करते हैं और उसमें पूरे इंडिया की जो 50% जो पॉपुलेशन है वो रिसाइड करती है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि किस तरह से जो POPULATION DISTRIBUTION है इंडिया में वो कैसा है, अनइवन है, यानी each and every land part पे 50% जो पॉपुलेशन है वो 30% लैंड एरिया पे साइड करती है और रेस्ट ऑफ द जो 50% है वो 70% लैंड एरिया पे साइड करती है। अब हम बात करते हैं कि स्टेट वाइज, यानी जो 5 स्टेट को हमने डिस्कस किया है, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड आंध्र प्रदेश में जो POPULATION DISTRIBUTION है इंडिया में वो कितना है। तो सबसे पहले हाईएस्ट पॉपुलेशन की बात करें तो इंडिया में जो हाईएस्ट पॉपुलेशन है वो कौन से स्टेट का है, उत्तर प्रदेश का। तो ये डेटा हमें याद रखना है कि सबसे हाईएस्ट जो पॉपुलेशन है इंडिया में वो कौन से स्टेट की है, उत्तर प्रदेश की। और उत्तर प्रदेश की जो टोटल पॉपुलेशन है वो कितनी है, 19.9 करोड़, जो कि होल पॉपुलेशन का 16.5% है। क्लियर। इसी तरह से नेक्स्ट महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र की पॉपुलेशन है 11.2 करोड़, जो कि, अ, पॉपु-, कितना परसेंट है, 9.2%। बिहार की बात करें तो बिहार में 10.4 करोड़ जो पॉपुलेशन है, जो टोटल पॉपुलेशन की 8.5% है। क्लियर, यहाँ परसेंट होगा। इसके साथ यदि बात करें वेस्ट बंगाल, तो वेस्ट बंगाल की जो पॉपुलेशन है वो 9.1 करोड़ है, जो कि टोटल पॉपुलेशन की कितनी है, 7.5%। क्लियर। आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में टोटल जो हमारी पॉपुलेशन है वो 8.4 करोड़ है, जो कि परसेंट वाइज बात करें तो 7% को रिप्रेजेंट करती है। क्लियर। तो इस तरह से इसमें हाईएस्ट जो पॉपुलेशन है हमारे इंडिया में वो याद रखना है, वो है कौन सा स्टेट में, उत्तर प्रदेश में, विद द 19.9 करोड़ पॉपुलेशन। क्लियर।
इसी तरह से यदि लोएस्ट पॉपुलेटेड स्टेट की बात करें तो लोएस्ट जो पॉपुलेटेड स्टेट होगा वो कौन सा है? सिक्किम। और सिक्किम में टोटल POPULATION कितनी है? सिक्स लैक्स, जो कि टोटल POPULATION का zero point zero five percent है। क्लियर? तो इसमें हमें हाईएस्ट पॉपुलेटेड स्टेट यानी उत्तर प्रदेश याद रखना है और इसके साथ जो लोएस्ट पॉपुलेटेड स्टेट कौन सा है? सिक्किम, वो हमें याद रखना है। क्लियर? सारा डेटा याद करने की जरूरत नहीं है, पर हाईएस्ट और जो लोएस्ट है वो हमें अच्छे से याद होना चाहिए। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि किसी भी एरिया में जो POPULATION DISTRIBUTION होता है वो वहाँ के ज्योग्राफिकल फैक्टर्स कैसे हैं, वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, वाटर की अवेलेबिलिटी कैसी है, ट्रांसपोर्टेशन कैसा है, इकोनॉमिक फैक्टर्स, पॉलिटिकल जो, अ, फैक्टर्स हैं, वो सारे किसी न किसी तरह से POPULATION DISTRIBUTION को अफेक्ट करते हैं। तो इस बिहाफ पे हम पूरे इंडिया के जो रीजन्स हैं उनको POPULATION DISTRIBUTION के बिहाफ पे थ्री पार्ट्स में या थ्री, अ, जो फेजेस हैं उसमें हमने कन्वर्ट किया है। तो फर्स्ट पोजीशन पे बात करें तो फर्स्ट पोजीशन पे हमारे साथ जितने भी प्लेन्स रीजन है वो आते हैं, या जितने भी हमारे नॉर्थर्न प्लेन्स हैं वो फर्स्ट पोजीशन पे है, जाकि जो POPULATION DISTRIBUTION है वो बहुत ही क्या है, हाई है। सेकंड पोजीशन की बात करें तो सेकंड पोजीशन में जितना भी प्लेटू एरियाज है वो सेकंड पोजीशन पे है POPULATION DISTRIBUTION के भी पे। और थर्ड पोजीशन की बात करें तो जितने भी हमारे कोस्टल एरिया है या ईस्टर्न माउंटेन्स है, स्टेट है या वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान है, तो ये थर्ड पोजीशन पे, आ, क्या करते हैं, को होल्ड करते हैं। तो इस तरह से POPULATION DISTRIBUTION के बिहाफ पे पूरे इंडिया को तीन जो पार्ट्स है उसमें डिवाइड किया गया है। द प्लेन्स रीजन जो कि फर्स्ट पोजीशन पे है, द प्लेटू एरिया जो कि सेकंड पोजीशन पे है, and the coastal area, eastern mountain states and western part of Rajasthan जो कि थर्ड पोजीशन पे होल्ड करता है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है कि what are the factors which affect the POPULATION DISTRIBUTION। जैसा कि हमने देखा कि POPULATION DISTRIBUTION के बिहाफ पे इंडिया को थ्री जो फेजेस है उसमें कैटेगराइज किया गया है। ठीक है, पहला जो मोस्ट पॉपुलेटेड रीजन है जिसमें कि नॉर्थ प्लेन्स रीजन आते हैं, सेकंड पोजीशन में हमारे प्लेटू एरियाज हैं और थर्ड पोजीशन पे हमारे नॉर्थ ईस्टर्न हिल स्टेट्स हैं, western desertic part of Rajasthan है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे लैक ऑफ ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी होती है या फिर रग तराइन, तराइन होता है, जिसके कारण से यहाँ पे जो POPULATION DISTRIBUTION है वो क्या होता है, बहुत ही लेस होता है। ठीक है, तो कौन-कौन से फैक्टर्स है जो हमारे POPULATION DISTRIBUTION को अफेक्ट करते हैं, तो उसमें हम सबसे पहले बात करेंगे क्लाइमेट की, then surface structure, water availability, transport facility, distribution of minerals, resources, political economic condition and social psychological factors. The first factor affecting POPULATION DISTRIBUTION is climate. कि क्लाइमेट जो है वो किसी भी एरिया, किसी भी रीजन के POPULATION DISTRIBUTION को किस तरह से अफेक्ट करता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि ईच एंड एवरी जो पर्सन है, एक्सट्रीमली यदि कोई भी एरिया एक्सट्रीमली कोल्ड है, एक्सट्रीमली हॉट है या एक्सट्रीमली ह्यूमिड है, यानी बहुत ज़्यादा ठंड, बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ज़्यादा ह्यूमिड एरियाज़ हैं, वो ह्यूमन हैबिटेशन के फेवर के लिए फेवरेबल नहीं होते हैं। और यहाँ पे जो POPULATION DENSITY है, POPULATION DISTRIBUTION है, वो बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, स्कार्स होता है, यानी कम होता है। यानी एक्सट्रीमली बहुत ज़्यादा ठंडे, बहुत ज़्यादा गर्म या एक्सट्रीमली जो ह्यूमिड एरियाज होते हैं वो ह्यूमन हैबिटेशन के लिए यानी ह्यूमन के रहने के लिए सही नहीं होते हैं। और इन एरियाज़ में जो POPULATION DISTRIBUTION है या पॉपुलेशन जो, अ, DENSITY है वो बहुत कम देखी जाती है। तो इसी तरह से यदि हम बात करें तो जितने भी हमारे कोल्ड जो माउंटेन्स हैं लाइक हिमालयस की बात करें या फिर ड्राई डेजर्ट है लाइक द राजस्थान या फिर एक्सट्रीमली ह्यूमिड एरियाज़ की बात करें, लो लैंड्स की बात करें, तो वहाँ पे जो पॉपुलेशन है वो बहुत ही ज़्यादा कैसा है, स्कार्स है, यानी बहुत ही ज़्यादा कम है। क्लियर। तो इस तरह से जो क्लाइमेट है वो किसी एरिया या किसी रीजन के POPULATION DISTRIBUTION को अफेक्ट करता है। नेक्स्ट हमारा फैक्टर्स है ज्योग्राफिकल टेरेन, ठीक है। अ, तो यदि ज्योग्राफिकल टेरेन की बात करें तो जो भी हमारे एरियाज है जो रफ है या अनइवन सरफेस है या एग्रीकल्चर इन्फर्टाइल है, यानी वहाँ पे जो एग्रीकल्चर है उसका ग्रोथ बहुत अच्छा नहीं है। इसके साथ जितने भी एग्रीकल्चर ऑपरेशन है यदि वो कन्वेन-, इनकन्वीनियंस है यानी कंफर्टेबली वे में उसे, अ, हम ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं, ट्रांसपोर्ट की प्रॉब्लम्स है या आइसोलेशन है, तो उन सारे एरिया में जो पॉपुलेशन है वो हमेशा कैसी रहेगी, लेस रहेगी, यानी स्पार्सली पॉपुलेटेड एरिया वो रहेंगे। तो इस तरह से ज्योग्राफिकल टेराइन है वो बहु-, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है किसी भी एरिया के POPULATION DISTRIBUTION को अफेक्ट करने के लिए। यानी जिन एरियाज़ में एग्रीकल्चर जो लैंड है वो इनफर्टाइल है, यानी एग्रीकल्चर ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाएगी, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी नहीं होगी ताकि हम अपने जो भी सामान है गुड्स हों उसको कैरी कर सकें easily one place to another place. जिसके साथ ही यदि हमारे जितने भी एग्रीकल्चर ऑपरेशन है उनको हम स्मूथली रन नहीं कर पा रहे हैं, जिससे कि हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो कहीं ना कहीं क्या होगी, डिक्रीज़ होगी। तो ये सारी प्रॉब्लम्स है ज्योग्राफिकल टेराइन के, जिसके कारण से किसी भी एरिया में जो POPULATION DISTRIBUTION है वो अनइवन या स्पार्स या फिर लेस देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो फैक्टर जो POPULATION DISTRIBUTION को अफेक्ट करता है दैट इज़ वाटर अवेलेबिलिटी। यानी हम सबको पता है कि जो वाटर है वो फंडामेंटल सोर्स है किसी भी ह्यूमन लाइफ या उनकी हमारी जो एक्टिविटी है उसको फुलफिल करने के लिए। तो जो भी एरियाज़ हैं डेंसली पॉपुलेटेड है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो जितने भी हमारे इंडिया के नॉर्थर्न पार्ट्स हैं वो डेंसली पॉपुलेटेड है। क्यों पॉपुलेटेड है? क्योंकि यहाँ पे जो वाटर की अवेलेबिलिटी है वो ईजिली हो जाती है। और इसके साथ साथ ही यदि हम ईस्ट, ईस्ट, ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाते हैं तो जैसे जैसे ईस्ट, ईस्ट से हम वेस्ट की तरफ जाएँगे इंडिया में, यानी इस तरह से हम इधर जाते हैं तो यहाँ पे जो वाटर या रेनफॉल का जो अमाउंट है वो डिक्रीज़ होता है और डिक्रीज़ होने के कारण यहाँ पे जो POPULATION DISTRIBUTION है या DENSITY है वो क्या हो जाती है, लेस हो जाती है। यदि हम वेस्टर्न राजस्थान की बात करें तो वेस्टर्न राजस्थान में इंदिरा गांधी कैनल के थ्रू जो वाटर की जो एडिकेट सप्लाई है वो की जा रही है, जिसके कारण से यहाँ पे जो POPULATION DENSITY है वो बाकी अदर वेस्टर्न पार्ट के कंपेरिजन में क्या है, हाई है। The next factor affecting the POPULATION DISTRIBUTION is mineral resources. कि जो मिनरल रिसोर्सेज हैं वो किस तरह से किसी भी एरिया किसी भी रीजन के POPULATION DISTRIBUTION या DENSITY को अफेक्ट करते हैं। इन सारे रीजंस को हम चैप्टर थर्ड में भी रिवाइज कर चुके हैं। तो POPULATION DISTRIBUTION या DENSITY को अफेक्ट करने वाले जो रीजंस है, जो फैक्टर्स हैं वो सेम ही हैं, ठीक है। तो ये हम अपने मन से भी इस क्वेश्चन को अटेंड कर सकते हैं। तो जितना भी मिनरल्स यदि बात करें तो जो भी हमारे एरियाज हैं जहाँ पे मिनरल्स हैं, मिनरल्स हैं वो बहुत एबुडेंट एबुडेंटली पाए जाते हैं तो वहाँ पे जितने भी इंडस्ट्रियल या इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो इजीली हो पाता है, जिसके कारण से वहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट है वो इजीली अवेलेबल होता है फॉर द ह्यूमन बीइंग और ह्यूमन का जो हैबिटेशन है इन एरियाज़ में क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए जितने भी हम नॉर्थन वैली प्लेटू छोटा नागपुर की बात करें या कोलार फील्ड की बात करें तो मिनरल रिच एरियाज़ होने के कारण these areas are densely populated. तो इस तरह से जो मिनरल सोर्सेज हैं उनकी जो अवेलेबिलिटी है या उनकी जो रिचनेस है वो भी POPULATION DISTRIBUTION और DENSITY को अफेक्ट करती है। The next factor is transport facility. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज के एरिया में जो ट्रांसपोर्ट है, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी इकोनॉमिक और हमारी जितने भी आ, हमारी एक्टिविटीज़ है उसको फुलफिल करने के लिए या इजीली हमें one place to another place move करने के लिए, जाने के लिए या हमारे गुड्स को कैरी करने के लिए। तो जो भी एरियाज़ है जहाँ पे कि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी है इसलिए अवेलेबल होगी तो वहाँ पे जो POPULATION है वो क्या हो जाती है, इंटेंसिव हो जाती है। इसी तरह से वो एरिया जहाँ पे ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ है वो मोर डेवलप नहीं है तो those areas are sparsely populated, ठीक है, यानी वहाँ पे जो POPULATION है वो बहुत कम देखने को मिलती है। तो इस तरह से माउंटेन्स या प्लेटू एरियाज़ की बात करें तो वो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी वहाँ बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं होती है। इसके साथ साथ यदि हम प्लेन्स की बात करें तो प्लेन्स में जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ हैं वो ईजिली डेवलप होती है, जिसके कारण से जो प्लेन्स होते हैं वो इंटेंसिव पॉपुलेटेड होते हैं। तो ये क्वेश्चन हमें पूछा जा सकता है कि why the plains are intensive populated as compare to the mountains and plateau. तो इसका जो मेन रीज़न होगा वो क्या होगा कि अवेलेबिलिटी ऑफ ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी की प्लेन्स में जो ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी है वो इजीली क्या होती है, डेवलप एंड अवेलेबल होती है। The next factor is social psychological factor. Social psychological factors की बात करो तो जितने भी रिलीजियस कल्चर फैक्टर्स होते हैं, ठीक है, तो वो POPULATION DENSITY और DISTRIBUTION को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी भी जो सोसाइटी है उसका साइकोलॉजिकल रिलीजियल रिलीजियस या फिर कल्चरल फैक्टर्स किस तरह का है, ये वहाँ की जो POPULATION जो DENSITY है DISTRIBUTION को किस तरह से अफेक्ट करते हैं कि कोई भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन है या सोशल स्ट्रक्चर है या रिचुअल्स है, हमारे ट्रेडिशंस है, हमारा रिलीजियस स्ट्रक्चर्स किस किस तरह का है, सोशल वैल्यूज़ क्या है, हमारे रिलीजियस वैल्यूज़ क्या है, हमारे एथिक्स क्या है, या किसी भी सोसाइटी का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, वहाँ का फूड है, वहाँ का ड्रिंकिंग है, यदि वो according to the human nature या ह्यूमन के अकॉर्डिंग फेवरेबल नहीं है तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं वो भी वहाँ के उस एरिया के POPULATION DISTRIBUTION और DENSITY को क्या करेंगे, अफेक्ट करेंगे। The next factor affecting POPULATION DISTRIBUTION is political and economic factor कि किस तरह से पॉलिटिकल और इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं वो POPULATION DISTRIBUTION को अफेक्ट करते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो भी एरियाज़ हैं वहाँ पे यदि पॉलिटिकल जितने भी इश्यूज़ है, यदि वो स्टेबल है या वहाँ पे लोगों को क्या है सेटिस्फेक्शन है, सिक्योरिटी है, तो वहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन है, डेंसिटी है, वो बहुत क्या रहेगा, हाई रहेगा। इसके साथ साथ ही बहुत सारे एरियाज हैं जहाँ पे यदि पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है, डिससेटिस्फैक्शन है विद द पॉलिटिकल पार्टीज़, या इसके साथ ही वहाँ पे इनसिक्योरिटी है, तो these areas are less populated. Clear. इसके साथ यदि इकोनॉमिक फैक्टर्स की बात करें तो जो भी एरियाज बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन होते हैं या अर्बनाइजेशन होते हैं तो वहाँ पे POPULATION DENSITY या डिस्ट्रीब्यूशन है वेरी हाई, यानी बहुत ज़्यादा होता है। आ, इसी के साथ यदि बात करें कि जिन एरिया में जो टेररिस्ट इंसिडेंट है वो बहुत ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पे भी क्या होता है कि पॉपुलेशन का माइग्रेशन होता है, जिसके कारण से कुछ ही डिकेड्स में वहाँ का जो पॉपुलेशन है वो क्या हो जाता है, इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो जाता है। यदि हम बात करें जम्मू कश्मीर की, आसाम की एंड पंजाब की, तो यहाँ पे टेररिस्ट इंसिडेंट के कारण जो पॉपुलेशन है वो क्या हो रही है, माइग्रेशन के कारण इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो रही है। So students, this was the topic related to population distribution, density and growth related, uh, regarding the India and its state. ठीक है, तो आई होप आपको ये टॉपिक POPULATION DISTRIBUTION का समझ में आया होगा। फिर भी यदि इस टॉपिक से रिगार्डिंग आपकी कोई प्रॉब्लम्स हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। I will try to sort out your problem. तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट ऑनलाइन क्लास में एक नए वीडियो के साथ। And if you like the video please like, share and subscribe. And thank you for watching the video. Thank you very much.